Firebolt back to back अपनी luxury smartwatches अब launch करने वाला है अभी recently उन्होंने Firebolt Quantum को launch किया था अब इसके बाद में उनकी जो नई luxury smartwatch है Flipkart के support page पर लिस्ट हो चुके जिसका नाम है Firebolt Blizzard अभी यह जो watch है बहुत यह से luxury लग रही है दिखने में बहुत अच्छे features नहीं आप बोल सकते हैं कि Quantum से थोड़े से advanced features आपको Blizzard के अंदर में देखने को मिल जाते हैं तो इस वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि Firebolt Blizzard कब launch हो रही है क्या इसकी price हो सकती है और आपको इस watch में कौन-कौन से features देखने को मिलेगे तो वीडियो के अंदर तक देखें जिससे सारी detail आपको इस वाले वाज की पता चल जाए पहले बात करते हम इसके design और build से तो Firebolt Blizzard का जो frame है ये round मिल जाता है Steelness Steel का इसका पूरा frame होने वाला है इसमें chain वाला strap मिल जाता है जो Steelness Steel का बना हुआ है काफी अच्छा material यहाँ पर Steelness Steel का यूज किया गया है टॉप में एक ceramic coating मिल जाती है वहाँ पर कुछ numbers लिखे गए है तो इसको थोड़ा सा sporty look भी offer करते हैं और right hand side में 3 physical keys मिल जाती है पर center में एक working crown है smart wise तकरीबन 2 से 3 अलग-अलग colors के साथ में आती तो color combination काफी अच्छा यहाँ पर दिया गया है brand की तरब से खास करके इसका जो gold वाला color है मेरे को personally बहुत पसंदा रहा है तो आप इसका design देख सकते हो बहुत ही luxury वाली feel आ रही है इसको देखके लेकिन भाई इसकी जो display है 1.28 inch की round HD resolution के display मिल जाती है तो अगर आपने fireball quantum को देखा हो तो same type की display आपको blizzard के अंदर में भी मिल जाएगी multiple watch faces cloud based होने वाले है custom watch face आप यूज कर सकते हो bright display होने वाली है colors वागर आपको average देखने को मिलेंगे तो अगर आपने अभी तक fireball quantum का मेरा review नहीं देखा है तो यहाँ पर link है आप यह वाला review वीडियो जरूर चेक आउट कर सकते हो लेकिन भाई इस बार workout mode के नंबर आपको जादा देखने को मिल जाते हैं तो blizzard के अंदर में 120 sports mode होने वाले है तो काफी लंबी list workout mode की watch के अंदर में ही मिल जाएगी अब जो aggressive अगरा है वो average वाली ही देखने को मिलेगी इसके अलाब Bluetooth call की functionality भी होने वाली है तो built-in microphone और speaker है जिसकी मरसे आप Bluetooth calls कर सकते हो वैसे अगर आप battery life देखते हो तो up to seven days का battery life है बिल्कुल normal use पे लेकिन अगर आप Bluetooth calls अगर attend करते हो तब दो दिन का battery life आपको इस watch में मिल जाएगा इसके अलाबा IP67 की rating भी मिल जाती हो तो accidentally पानी वगर आगर watch पे गड़ जाता तो उस case में खराब नहीं होगी और इस बार आपको इसमें AI voice assistant भी मिल जाता है तो basically आपके phone के voice assistant को smart watch टिगर भी कर देगी अगर fitness feature side से देखे तो इसमें heart rate है, spo2 है, sleep tracking है, breathe training, water drink reminder, sedentary reminder तो इस तरह के multiple type के fitness features मिलेगे average वाली ही accuracy आपको इन fitness features की मिल जाएगी इस बार Fireball Blizzard के अंदर में built-in games भी दिये गए हैं तो थोड़ा बूत आप time pass कर सकते हो games को खेल के सो कुल मिला के दोस्तों कुछ यही सारे features होने वाले हैं Fireball Blizzard smart watch के अब बात करें इसकी launch date और क्या इसकी price हो सकती है तो यह 23 February को दोपायर 12 बजे flip card पर sell पर जा रही है मुझे लगता है कि जिस price में Fireball quantum गई थी सेम प्राइस में Fireball Blizzard भी first time sell पर जाएगी लगबग 3000 रुपए के आस पास तो अगर आपने अभी तक Fireball quantum नहीं लिया है तो इससे भी premium looks वाली smart watch चाहते हैं देन आप Blizzard का wait कर सकते हैं अगर आपका फिर भी कुछ confusion है कोईरी है कमेंट करके पूछ लीजे मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में